आप सभी को मेरा प्रिणाम हर्बल रेमिडी जे नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आज आपके सामने जो प्लांट हम चर्चा करने वाले हैं इसको मीठा पत्ता करी पत्ता मुराया को इनकी नाम से जाना जाता है और रूट आते हैं महां डालते हैं या फिर सांबर बनाते हैं महां भी इसको डाला जाता है बहुत उप्योग में आता है इसके सभी जो प्लांट पार्ट है नाकेवल लीव बट इसका जो तेल होता है इसकी जो छाल होती है सभी इस्तमाल किये जाते हैं इसका जो तेल निकालते हैं व करते हैं आप इसकी एक पत्ता चबा लिजिए सुगर को पंट्रोल करता है मल्टीबल टाइप ऑफ केमिकल कॉंसेंट इसके अंदर पाया जाते हैं फिलेंडरिन केरियो फाइलिन टर्पिन वाइड पॉलिफिनॉलिक कंपाउंड्स एक्रीडॉन और कई माइक्रो और मैक्रो मिनेरल्स इसके अंदर पाया जाते हैं जो शरीर की इम्मुनिटी को बढ़ाने के लिए विस्स कारे करते हैं साथी एक पत्ता अगर आप इसको चबाएंगे तो यह ब्लड सुगर को भी कंट्रोल कर रखता है डाइजेशन का काम करता है भूग को बढ़ा इमीना गोग भी है शरीर के अंदर होर्मोन को रेगलेशन का कारे भी करता है कि क्या होता है कि बदलते हुए मौसम में इम्मुनिटी भी कम हो जाती है तो इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए भी आप इसका डिकोक्षन बनाकर सहद मिलाकर सेवन कर सकते हैं बहुत अच्छा क कर लेते हैं जैसे कि 100 ml आप तिलका तेल ले लिए उसमें करीब करीब पचास ग्राम इसके पते लेकर दीमियाच पे पकाईए और फिर इसको चान के कांच की बोटल में भर लीजिए आप इसको जब अपने स्केल्प पे लगाएंगे हेर साफ्ट मजबूत हो जाएंगे और पिर कई बार क्या होता है कि तुचा के ऊपर वाइट स्पोर्ट भी हो जाते हैं ऐसे कि इसमें आप इसकी पुल्टिस बना कर बांद सकते हैं और साथ ही साथ इसका शिवर्न भी स्टार्ट कर देना चाहिए आप इसका 5-10 ml जूस भी पीते रहें देरे-देरे क्या होता है लिवर टॉक्सिफिकेशन होता है और वाइट जो स्पोर्ट हैं वो भी दूर हो जाते हैं तो तुचा की कांती को बढ़ाने के लिए डाइजेस्टन के रेगलिशन के लिए अलसर की समस्चा हो जाती है वो भी डाइजेस्टु सिस्टम से जुड़ी हुई है उसको भी यह वाथ पित कफ तीनों का समन करता है बोडी में एकलुरियम मेंटेन करता है आप कटिंग के माद्यम से प्रोपेगेट कर सकते हैं इसका जो सीड होता है उसके अंदर तेल होता है उसको आप एरोमाथरेपी में यूज कर सकते हैं एंजाइटी को रिलीव करने के लिए इसका किया जाता है इस परकाएं यह जो प्लांट है आप अपने घरों में लगा सकते हैं क्योंकि यह श्रब होता है ज़्यादा इसको अपिगा उतव करक करते हैं बहुत सेफ़ीं यूज कर सकते हैं。 माताएं तो एक पत्र का मतलब यहां से लेकर पूरा एक यह तो लीफ लैट कहीं जाएंगे तो अगर पत्ते की बात कहीं गई तो आप इतना ले लिजे इसको पूरा आपको लेना होता है अनेमिया के लिए खाली पेट सुबस्वे ले ले लिजे और नियुर्डी जनेरेटिव चाएंगे प्राशन को निकालेगा और जो ते सकते हैं यहां ले सकते हैं इस प्रकारसे आपने जानकारी ली है आप इसको अपने साथियों के साथ साथ साज्ञा कर सकते हैं जाते जाते एक बात और मैं बताना चाहता हैं क्योंकि इसके अंदर multiple type of chemical compounds पाए जाते हैं मित्रू हमें ध्यान ही रखना है अगर आप कोई modern medicines ले रहे हैं या फिर को diabetes के लिए या hypertension के लिए या epilepsy के लिए या फिर कोई chronic disease के लिए अगर आप medicines ले रहे हैं और कड़ी पता कर रहे हैं तो जरूर अपनी डोज आप control रखिए कई बार क्या होता है कि overdose की problem आ जाती है तो excess मात्रा में यूज ना करें और अगर आप कर रहे हैं modern medicines ले रहे हैं तो अपनी medicines पे भी control आ जादा डाउन हो जाए या फिर आपका blood का जो glucose level है वो भी ज्यादा डाउन हो सकता है क्योंकि इसके अंदर जो complex of chemical compounds हैं उनकी अपनी metabolic activity होती है जो कि आपको long lasting effect में नुक्सान भी कर सकते हैं इनी बातों के साथ मैं अपनी वानी को विराम देता हूं आप सर्भी का धन्यवाद प्रणाम नमस्कार लाइक शेर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा फिर में लेंगे नए प्लांट के साथ प्रणाम